कौन है आकाशिंग और अंसुल इन दो होड़ सीटों पर कॉंग्रिस का टिकेट लगभव कंफर्म यहां अब भी सस्पेंस भरकरार आप दीख रहे हैं दखबरदार न्यूस यह न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सबको खबरदार बिहार में लोकसवा चुनाओं को लेकर तैयारी जोरों पर है कॉंग्रिस ने अब तक 6 सीटों पर अपने पत्ते नहीं को ले थे लेकिन राईवार को दिल्ली में बैठक के बाद कई सीटों पर उमीदवारों की गोशना कर दी आपको बता दी कि इस बार कॉंग्रिस ने ब बेटे को भी टिकेट दे सकती है बताय जा रहा है कि वैसे तो चेह सीटों पर प्रत्यास्वी की चनप्रग्रिया पूरी हो चुके है लेकिन कुछ एक सीटों पर अंतिम समय तक जारी रस्ता कसी के चलते उमीदवारों का एलाम नहीं हो सका बताया जा रहा है कि आज यारे क कॉंग्रिस के अद्यक्ष अख्लिश प्रिशाथ सिंग अपने बेटे आकास सिंग महराज गन से टिकेट दिलाने में काम्याब हो के वहीं सुत्रों के अनुसार प्रदेश के कई नीताओं की विरूद के बावजूद अख्लिश सिंग कॉंग्रिस के संगठन महासचिव अजन खर्गी समित पार्टी नेतरतु को आकास की उमिद्वारी पर राजी करने में सफल बताय जा रहे हैं इन सीटों पर किसे मिलेगा मौका महराज गन से पार्टी कई पुराने निताओं के साथ बिहार विधान परशद में निर्दिली विधायक सच्चदानंद राय भी अपनी पतनी या बेटे में से किसी को टिकेट दिलाने का प्रियास कर रहे थी सुत्रों के अनुसार मुजफर पूर सीट से भाज़पा छोड़ कर कॉंग्रेश में शामिल हुए वर्तमान संसद अजय निशात के उमिद्वारी लगोत तै कर दी गए है तो समझती पूर से स पनी हजारी को टिकेट दिया जा रहा है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं AP Construction Solutions आपके लिए तैयार है मजबूत Civil Engineering से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़िया दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपन कि बाइपास